यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं ranch simulator. ऑलराइट, तो जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि कुछ दिनों पहले मैंने अपने रेंच में एक बहुत बड़ा लग्जरी ड्रीम मेंशन बनाया था। फिर उसके बाद मैंने अपने चिकन्स के लिए एक चिकन कूप और अपने पिग्स के लिए एक बहुत बड़ा बार्न हाउस बनाया था। अब इन सब एनिमल्स को मैंने लाके पाल तो लिया था, बट इन्हें खाना टाइम पे मिलते रहे तो उसके लिए ऑटोमेटिक फीडिंग सिस्टम भी बना दिया था। अब इतना सब कुछ करने के बाद अपने पास इस गेम में बहुत ज्यादा पैसा आ चुका है, पूरे के पूरे ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर इकट्ठे हो गए हैं। हम्म, तो मैंने सोचा कि यार देखो घर वगैरह बनाया तो उसके आगे गाड़ी वगैरह खड़ी होगी तो बढ़िया रहेगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले बनाने वाले हैं गैराज, और इस गेम में जितनी भी गाड़ियां हैं ना वो मैं सारी की सारी खरीदने वाला हूं। वैसे पता नहीं ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर्स में सारी गाड़ियां आ पाएंगी या फिर नहीं। All right guys, welcome back to my ranch. वैसे आज की इस वीडियो में मैं, मैं करने क्या वाला था यार, एक सेकंड में टॉपिक ही भूल गया। ओ वेट, हाँ याद आया। आज की इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं एक गैराज, और वो इसलिए बनाना है क्योंकि मैं सारी की सारी गाड़ियां खरीदने वाला हूं। तो वो गाड़ियां ऐसे ओपन में तो खड़ी नहीं करेंगे, बाकी जो पुराने वाला गैराज है वो उसको भी मैं एक वर्कशॉप में कन्वर्ट कर दूंगा। फिलहाल यहाँ पर छोटी मोटी मैंने मशीन्स ला के रखी हुई है जिसमें कभी कभार लकड़ियाँ वगैरह काटने की ज़रूरत पड़ती है तो मैं काटता हूँ। वैसे लकड़ी काटने से याद आया कि अगर अभी मुझे एक गराज बनाना है तो उसके लिए मेरे को एक पहले बढ़िया जगह ढूंढनी होगी। वैसे अपने घर के पास पूरा खुला मैदान है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि जैसे एंट्री गेट ना यहाँ से, जैसे रास्ता आ रहा है अपने रेंच का, उसके बाद इसके बगल में ही गराज होगा तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मैं तुरंत गाड़ी लाके यहाँ पे पार्क कर दूंगा। और इस गेम में गाड़ियाँ भी शायद दस से पंद्रह है। एक काम करते हैं, पहले ना देख कर आते हैं कि आखिरकार कौन कौन सी कार है, उनका क्या क्या प्राइस है। वैसे सोच रहा हूँ जा ही रहा हूँ तो लगे हाथ ना, ये देख रहे हो गेम यहाँ पर आपको थोड़ा सा लैगी लैगी दिख रहा होगा। उसका रीज़न ऐसा नहीं है कि अपना ये सिस्टम कमज़ोर पड़ रहा है, उसका रीज़न ये है कि मुर्गियों ने इतने ज़्यादा अंडे दे दिया भाई, किसी ने सोची ना होगी। एक मिनट, ये देखो भाई साहब, ढक्कन खोलने पे तीन अंडे नीचे गिरे। ओ भाई एक सेकेंड, करोड़पति बना देगी मुर्गियाँ मेरे को, सही बता रहा हूँ मैं। फिलहाल सारे अंडे मैं उठाता हूँ और ये वाला पार्ट स्किप कर दूंगा। <laughs> अरे भाई साहब उंगलियां दर्द हो जाएगी, सही बता रहा हूँ, एग उठाते उठाते। ये काम मुझे अपने छोटे भाई से करवाना चाहिए था। ऑल राइट गाइस, तो अभी फिलहाल मैंने यहाँ से कम से कम पच्चीस से तीस लाख एग उठा लिए। अब इस जगह को बंद करते हैं और मैं यहाँ से दूर जाने वाला हूँ भाई। अजीब सा ही हो जा रहा है वहाँ तो गेम जाके, मुझे ना कुछ मुर्गियों को मारना पड़ेगा, भीड़ भाड़ ज़्यादा हो गई है। बाकी एग्स देख रहे हो भाई, इसमें आ कैसे गए मेरे को तो ये नहीं समझ आ रहा। वैसे यहाँ ये वाला जो भी देख रहे हो ना, ये पूरा का पूरा खाली हो रखा है इस टाइम पे, और इससे क्या होगा कि अंदर जो पिग है ना उन्हें भी खाना नहीं मिलेगा, तो मुझे फटाफट से भरना होगा। पहले देखता हूँ यहाँ पर कितना खाली है। ओके ट्वेंटी वन इसमें पूरा भरा हुआ है, और पिग अपने पास बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, और कुछ कुछ समझदार मुर्गियाँ थोड़ा ज़्यादा स्पेस में रहने के लिए देखो भाग के यहाँ पता नहीं कैसे आ गए, मेरे को कुछ नहीं पता भाई, मैंने वो जगह खोली भी नहीं थी, पता नहीं भाई वहाँ कुछ अलग ही हिसाब हो रखा है। फिलहाल अभी मैं यहाँ से पहले बाहर चलता हूँ और इसमें थोड़ा सा ना फूड भरवा देते हैं। टू हंड्रेड डॉलर्स लगेंगे, और जितने भी यहाँ पर बाउल्स हैं ना फूड के, वो भर जाएंगे और साथ ही इसमें करने से पूरा पानी भर जाएगा और इसके पैसे नहीं कटेंगे क्योंकि अभी पूरा अंडर वाटर हमने पूरा समरसीबल वाला सिस्टम हो गया है। तो अभी फिलहाल मैं सबसे पहले जाने वाला हूँ सीधा डीलरशिप पे सारी कार्स का प्राइस पता करने के लिए। फिर उसके बाद मैं जाऊंगा हार्डवेयर स्टोर पे, मुझे वहां से थोड़ी बहुत लकड़ियां खरीदनी है क्योंकि जो हम गैराज बनाने वाले हैं वो वुड का होगा और साथ ही उसमें जो पेंट कर, करना है वो पेंट भी मुझे खरीदना पड़ेगा। और सेकंड चीज़, मुझे ये वाले जो ट्री है ना जहाँ पे मेरे को गैराज बनाना है वो ट्री भी कट करने हैं और उसका एक ब्लू प्रिंट रेडी करना है। फिलहाल सब हो चुका है। और हाँ, मुझे थोड़ा बहुत मेटल भी खरीदना होगा, अदरवाइज अपने गैराज में अंधेरा रहेगा। तो मेटल से बनेगी ट्यूबलाइट, उससे रोशनी हो जाएगी और हम फिर ऐसे रात, मैं सोच रहा हूँ ना इस एरिया को मतलब रोड पे भी लाइट लगा दूं क्योंकि जब भी रात हो जाती है ना तो भाई फिर तो गाड़ी की वाली जो लाइट है ना ये भी काम नहीं करती, मीन्स काम करती है पर कुछ नज़र नहीं आता। आ, बातों ही बातों में हम लोग पहुंच चुके हैं हार्डवेयर स्टोर, वैसे दूर ओ सॉरी हार्डवेयर हार्डवेयर स्टोर नहीं, हम लोग आ चुके हैं डीलरशिप पे। Let's go, सीधा इसकी दुकान का प्राइस पता करो भाई। पूरी दुकान, बैंक, ओ लग रहा है यहाँ पे थोड़े दिनों में बैंक भी खुलने वाला है। ओ हाँ, ये देखो शायद से थोड़े दिनों में खुल जाएगा, अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, लिफ्ट से ऊपर जाना होगा बैंक के लिए। ठीक है भाई, अब थोड़ा और मजा आने वाला है। वैसे ये वाली कार रेड वाली अच्छी लग रही है। मैं इसकी सारी कार्स के प्राइस, मेरे पास ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर्स है ना, एट हंड्रेड की वाली जो कि अपने पास ऑलरेडी है ये मैं नहीं खरीदनी। आ, ये वाली एस यू वी वन थाउजेंड की आ जाएगी, सेडान सिक्स हंड्रेड प्यार से आएगी, ये ट्रक महंगा है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स, ये भी आ जाएगा। लेकिन ये पिकअप एट हंड्रेड, एटी भी अच्छी है फाइव हंड्रेड डॉलर्स की, पर ये किसी काम की नहीं है, बस ये ट्रैवलिंग के लिए। इस पर मैं शायद एक गैस कैन भी नहीं, मतलब पेट्रोल भी नहीं भर के ला सकता हूँ इस गाड़ी में, पर मैं खरीदने वाला हूँ क्योंकि मुझे सारी गाड़ी खरीदने का रिकॉर्ड तोड़ना है। Let's go, अभी इसको बाय नहीं करेंगे, अभी पहले जो अपनी चीज़ है ना वो बना लेते हैं। सारी आ जाएगी अपने पास, ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर्स है, पूरा पैसा भाई, कुछ कम नहीं है, उल्टा ज़्यादा ही है, दो बार आ जाएगी सारी गाड़ियाँ <laughs> मतलब डबल डबल खरीद सकता हूँ मैं। Let's go, फिलहाल अभी उसको बनाने के लिए नहीं, एक काम करता हूँ, जनरल स्टोर सामने है तो पहले ही जो एग खरीदे हैं ना, मतलब जो इकट्ठे करे हैं, मुझे पता करने आखिर ये कितने के बिकने वाले हैं, इसको बेच के आते हैं। और एक तो ये पता नहीं कैसी सी जगह पर हम लोग रहते हैं, बड़ा ही अजीब गरीब आइलैंड है, बात बात पे बारिश शुरू हो जाती है भाई, मतलब घर से निकलो ऐसी धूप हो रही है, मतलब पूरा सर जल रहा है, और यहाँ पहुँचते ही बारिश स्टार्ट। वैसे ओ <laughs> ये मैंने एक मुर्गी खरीदी थी कुछ टाइम पहले और वो अंडा दे के मर गई। ठीक है रुक जाओ, ये वाला अंडा भी बेच देंगे, मुझे नहीं पता ऐसा। ओ नहीं नहीं नहीं, मैं अंडे कैसे, रुको इसको मुझे उठाना है। ओके, मैंने भी गलती से दो एग्स जो है ड्रॉप कर दिए थे जमीन पे। फिलहाल अभी सब ओके है। ओके तो अभी फटाफट से मैं अपनी बास्केट यहीं पे रख देता हूँ और अंदर चलते हैं जनरल स्टोर के और पता करते हैं आखिर मुझे इन एग्स के कितने पैसे मिलने वाले। ठीक है, हाँ तो मेरे को सेल पे जाना है। 1314 डॉलर्स बैठे बिठाए मिल रहा है क्योंकि 219 एग थे और एक चिकन जो बेचारा मरा हुआ था बाहर। ठीक है, सेल ऑल भाई 25,405 डॉलर्स हो चुके हैं। अभी मैंने इतना सिस्टम सेट कर दिया ना कि मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, बैठे बिठाए समझ लो अच्छा खासा पैसा आता जाएगा, बस मुझे सामान ला के बेचना होगा। अपने पास मेल फीमेल पिग है तो वो ब्रीड करते हैं, तो बड़े जो पिग होते हैं उनको मार देते हैं, फिर समझ गए आप, है ना। ओके, बाकी अभी कार शॉप देख ली, जनरल स्टोर देख लिया। अब फटाफट से चलते हैं सीधा हार्डवेयर स्टोर पे, जो गैराज बनाना है उसका सामान लेने के लिए। वैसे यार सही बताऊं ना, बड़ा टाइम हो गया हंटिंग नहीं करी। कहाँ हम पहले ऐसे डियर को मारने जाते थे, उसमें ऐसे बियर हमारे पीछे पड़ जाता था, उसको भी पीटते थे, मतलब एक अलग मजा था। पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, और कभी आएंगे हंटिंग करने। अब वैसे हंटिंग करने की जरूरत नहीं है, पहले मैं हंटिंग इसलिए करता था ताकि मीट इकट्ठा हो और उस मीट से हम लोग पैसा कमाएं, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं है फिलहाल। अभी जल्दी से अंदर चल। यार मुझे ना ये खरीदनी है, इससे घास काटने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। अगर अभी मिल जाए तो मैं ले लूँगा। शायद से ये अनअवेलेबल था जब मैं पहले लेने आया था। हाँ ये भी अवेलेबल नहीं है यार, मुझे अपने बार्न हाउस के अंदर की घास सारी काटनी है। मैं ना अपने साथ वो जो बड़े वाला ट्रेलर है ना वो नहीं लेकर आया, वरना मैं एक बार में बहुत सारी लकड़ियाँ ले जाता। फिलहाल अभी यहाँ से थोड़ा बहुत मेटल, ये थोड़ा बहुत नहीं है, बहुत ज़्यादा मेटल खरीद लिया मैंने, और थोड़े बहुत वुडन प्लैंक्स खरीद लेते हैं। Let's go. मेरे हिसाब से इतने तो गाड़ी पे भी नहीं लोड हो पाएंगे जितने मैंने खरीद लिए। मुझे यार वो ट्रेलर ना अपने साथ लेके चलना चाहिए था, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता। अभी इसमें पता नहीं कैसे सारी की सारी लकड़ियां लोड होने वाली है। खैर स्टार्ट करते हैं यहाँ से काम। सबसे पहले मैं इसको इधर रखवाता हूँ। वैसे अभी ना अपने पास पैसों की कमी तो है नहीं इस टाइम, तो मैं काम करता हूँ ये छोटे वाला ट्रेलर परचेज कर लेता हूँ। सिक्स हंड्रेड डॉलर्स का ही था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसमें सारी की सारी लकड़ियाँ लोड करवा देंगे, बट उससे पहले ना मुझे इसको इससे अटैच कर लेना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा, वैसे मैं चाहता तो बड़े वाला भी खरीद सकता था, बट वो अपने पास ऑलरेडी है, तो एक छोटा होएगा तो मेरे हिसाब से ज़्यादा सही रहेगा। और मुझे इसे पीछे ले जाके इसे हिच करना होगा। रुको, three to one let's go. अभी ये इससे आके जुड़ चुका है। ओके, अभी अपने पास थोड़ा ज़्यादा स्पेस हो गया है, इसको भी ओपन कर देते हैं, और भी ज़्यादा स्पेस हो जाएगा। अब अपना सारा सामान एक बार में जाएगा। उल्टा मैं थोड़ा ज़्यादा ही लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि भाई गैराज भी तो बहुत ज़्यादा बड़ा बनाना है, उसमें फिर लगेगी भी वुड बहुत ज़्यादा। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल सामान लोड कराते कराते अगला दिन हो चुका है, मीन्स गेम का अगला दिन हो चुका है, और मैं भाई पूरा का पूरा जो सामान है ना अच्छे से लोड करके जा रहा हूँ। ये देखो भाई इतनी सारी वुडन प्लैंक्स उठा के रख लिए हैं। बाकी लास्ट ये एक दो पीस बचे थे अपने मेटल के, ये शायद से यहाँ पर मैं रख सकता हूँ। और ये अब बस गिरे ना बीच रास्ते में, वैसे अगर प्लेस हो गए हैं तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। Let's go. फिलहाल अभी एक अच्छी सुबह हो चुकी है, जल्दी से अपनी गाड़ी लेकर चलते हैं सीधा रेंच पे। मुझे मालूम है अभी थोड़ी बहुत सामान की कमी पड़ने वाली है, बट क्या हो गया, पास में ही तो हार्डवेयर स्टोर, दोबारा से आ जाएंगे और, और सामान लेकर चले जाएंगे। वैसे वुडन प्लैंक्स की कमी पड़ेगी, बाकी मेटल तो मैं बहुत ज़्यादा ले जा रहा हूँ। इतने मेटल, ओह आराम से भाई आराम से, हाँ इतने मेटल में बहुत सारी ट्यूबलाइट बन सकती है। ओके, तो ये मैं वापस आ चुका हूँ अपने रेंच पे। फटाफट से अपनी इस गाड़ी को यहीं पर खड़े करते हैं, और ये जो गैराज बनाने की जगह है ना, मुझे फटाफट से यहाँ पर थोड़े बहुत पेड़ वेड़ काट के अच्छा खासा स्पेस बनाना पड़ेगा। तो लेट्स गो, फटाफट से इसे तोड़ना स्टार्ट करते हैं। हाँ तो ये वाला काटा मैंने फर्स्ट ट्री, उसके बाद भी मुझे आगे का काटना होगा। वैसे अभी ये जो ट्री कट के गिर रहे हैं मुझे इसे चॉप करके वुडन लॉग में कन्वर्ट करना है, और ये जो वुडन लॉग है इसे भी यहाँ से हटाना पड़ेगा, वरना ऐसे पूरे में बिखरे रहेंगे तो गंदे लगेंगे। और और वेट वेट वेट, एक चीज़ तो मैं बताना ही भूल गया, ये जो बड़े वाले ट्री है ना, ये जब कट जाते हैं तो इनका बेस रह जाता है। वैसे गाइज मैं क्या सोच रहा हूँ, अगले दिन की सुबह नहीं हुई, वो रात की वजह से बहुत ज़्यादा अंधेरा था और बारिश खत्म हुई तो थोड़ी सी रोशनी निकली थी, बट अभी शाम के ही सात बज रहे हैं। बताओ क्या ही कंफ्यूजन हो रही है भाई गेम में भी। चलो कोई नहीं, फिलहाल अभी थोड़ा अंधेरा होने वाला है, उससे पहले मैं ये पेड़ वेड़ काटने का जो काम है इसे खत्म करके सो जाएंगे और बनाने का काम अगले दिन स्टार्ट करेंगे। गाइस मेरा गेम ना सच्ची में बहुत लैग ही चल रहा है और मैं आ चुका हूँ भाई इन सारी की सारी मुर्गियों को यहाँ से भगाने, परेशान कर दिया भाई इन्होंने, निकलो यहाँ से सबके सब। हाँ नहीं तो भाई उधम मचा रखा था तब से, इतना ज़्यादा अजीब सा चल रहा था गेम। इनकी थोड़ी सी ना पॉपुलेशन मुझे कंट्रोल करके रखनी पड़ेगी, अदरवाइज ये तो उधम मचा देते हैं यार पूरे रेंज में। मेरे पास अभी कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि ये घुमा फिरा के खाना खाने वापस यहीं पर आ रहे हैं, तो अभी थोड़ी बहुत को मुझे मारना ही पड़ेगा। गाइस एक बार ध्यान से देखो ये सारी की सारी मुर्गियां बेचारी कैसे भाग रही हैं। सॉरी बट हाँ मुझे करना ही होगा ये। <laughs> भाई साहब बहुत सारी चिकन्स को अभी मैंने मार दिया है। फिलहाल एक बार आप लोग ऊपर का मौसम देखो कितना ज़्यादा मस्त हो रहा है, एकदम खतरनाक वाले बादल यहाँ से गए हैं। थोड़ी बहुत बची थी ये भी वापस आ गई है। सॉरी अभी तुम लोग अंदर नहीं जा पाओगे। लेट्स गो, इन सबको मार दिए, कल मैं भेज आऊँगा। फिलहाल अभी मैं जा रहा हूँ सोने के लिए। और जो गैराज बनाने का एरिया था वो मैंने ऑलमोस्ट पूरा क्लीन कर दिया। यहाँ पर थोड़े बहुत जगह और है जो कि मुझे साफ़ करनी है, फटाफट से इसे भी हटा देता हूँ। और यहाँ पर एक छोटा सा ट्री और है, इसको भी हटा देते हैं। और अच्छा खासा ये जा रही थी बट मेरे को नज़र आ गई। रुक जाओ, एक दो, आ, आ, छोटी वाली को नहीं, छोटी वाली को नहीं, यहाँ पर एक बड़ी वाली भाग रही है। तीन, रुक जाओ, ये रही एक, चार, एक यहाँ पे खड़े। ओ देख लिया बाई, ओ ये मेरे को लगा उसने फ्लाई करा बट नहीं, ये फ्लाई नहीं कर सकती ज़्यादा हाइट पे और ज़्यादा देर के लिए। बहुत उधम मचा लिया आज, अभी फटाफट से चल के सोते हैं जल्दी से। गुड मॉर्निंग गाइस, तो अभी फिलहाल नेक्स्ट डे हो चुका है। फटाफट से चल के ना सबसे पहले ये जो एरिया है ना जहाँ पे मुझे अपना बड़ा गैराज बनाना है, इस एरिया में लास्ट नाइट हमने ट्रीज कट करे थे और उन्हें चॉप करने के बाद जो वुडन लॉक्स निकले थे वो सारे यहीं पे छोड़ दिए थे। तो फटाफट से इन्हें क्लीन करते हैं, अदरवाइज ये एरिया साफ नहीं होगा तो यहाँ पर हम लोग कुछ बिल्ड भी नहीं कर पाएंगे। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल सारा का सारा एरिया मैंने क्लीन कर दिया है। अब हम लोग अपना गैराज यहाँ पे आसानी से बना सकते हैं। बाकी पीछे का एरिया देखो भाई, पूरी की पूरी फील्ड खाली पड़ी है, एकदम लंबा गैराज, रेलवे स्टेशन बन जाएगा इधर, बट अभी इसमें रेलवे स्टेशन का ऑप्शन नहीं आया है। बाकी हाँ मैं ये सोच रहा था कि अभी गैराज बनाना स्टार्ट करते हैं, उसके लिए मुझे ब्लूप्रिंट बनाना होगा। बट उससे पहले मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना ये वाली जो मशीन है ना वुड काटने वाले, देखो वुड की कमी हमें पड़ने वाली है तो इसीलिए पहले से ही थोड़ा इंतजाम करके रखते हैं। यहाँ पे बहुत सारी लकड़ियाँ इकट्ठी हुई है तो इस मशीन को यहीं पर लगाते हैं और इसे मैं ऑन कर देता हूँ। वेट वेट वेट, ऑन कर दिए। अब इसमें मैं वुड लगाते रहूँगा, वुड भी कटती रहेगी अपना साथ के साथ मैं काम भी करते रहूँगा। बाकी हाँ मैंने बोला था मुझे ब्लूप्रिंट बनाना होगा, तो सबसे पहले मेरे को बेस पे फाउंडेशंस लगानी है। मैं थोड़ी सी डायरेक्शन देख लेता हूँ, कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ। बाकी जैसे एक रैंप होगा, जब गाड़ी उतरेगी तो कुछ इस टाइप का रैंप होना चाहिए ताकि गाड़ी जंप ना मारनी पड़े। वैसे अभी ना मैं सच्ची बताऊं मुझे ये बहुत ज्यादा गंदा लग रहा है, सारे पेड़ काट दिए बट ये रह गया। ओके तो चलो अभी फटाफट से बिल्डिंग स्टार्ट करते हैं। बिल्डिंग के लिए सबसे पहले मुझे बेस पे फाउंडेशन लगानी होगी और फाउंडेशन में एग्जैक्ट यहाँ पे नहीं लगाने वाला हूँ क्योंकि इसके आगे मैं एक रैंप लगाऊंगा। जब गाड़ी उतरेगी तो ऐसे ढलान सी होनी चाहिए ना, एकदम डायरेक्ट थोड़ी जंप मारेगी। Let's go, एक यहाँ रखते हैं, एक इसके पीछे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। बाकी गैराज ज़्यादा बड़ा भी नहीं बनाना है क्योंकि मेरे पास छः से सात गाड़ियाँ ही आएंगी। वैसे छः से सात कम नहीं होती भाई। Let's go, एक दो तीन चार पाँच छः, छः का स्पेस मेरे हिसाब से इनफ है। तो कुछ इस तरीके से मैं हर थोड़ी देर में वुड उठा के इस पे रखते रहूंगा। तो यहाँ पर भी अपने पास बहुत सारे वुडन प्लैंक्स इकट्ठे हो जाएंगे। फिलहाल अभी हम लोग जल्दी से बिल्ड स्टार्ट करते हैं अपने नए बड़े गैराज का। हाँ तो बिल्ड स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले मुझे बिल्ड मोड में जाना है और बेस पे लगने वाली है वुडन फाउंडेशंस और इसको मैं लगाने वाला हूँ काफी अच्छे तरीके से। तो अब मैं कुछ इस तरीके से ये वुड उठाऊंगा और इस मशीन में लगा दूंगा तो बार बार ही मुझे वुडन प्लैंक्स मिलते रहेंगे जिनके भी थोड़ी देर में बहुत ज्यादा जरूरत है। फिलहाल गाइस अभी जल्दी से हम लोग अपना बिल्ड स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मुझे जाना है बिल्ड मोड में और सबसे पहले सिलेक्ट करनी है फाउंडेशन, मींस बेस बनाना होगा, उसके ऊपर गैराज बनेगा। बाकी देखो एंट्री ये है तो मैं चाह रहा हूं एंट्री करते ही गाड़ी सीधा पार्किंग में या फिर जो भी हम बना रहे हैं उसके अंदर चले जाए। तो थोड़ा सा ना साइड होके बनाते हैं क्योंकि इसके आगे एक रैंप लगेगा जिसपे गाड़ी ईजिली उतरेगी। तो इसको मैं कुछ एकदम डायरेक्शन सही है ना भाई, डायरेक्शन गलत नहीं होनी चाहिए। Let's go three to one, ये मैंने यहाँ पर लगा दिया। और मैं ऐसे लगाने वाला हूँ, मेरे पास एक गाड़ी है और चार से पांच गाड़ी भी मैं अभी लाने वाला हूँ, तो छः गाड़ी का स्पेस चाहिए। तो एक काम करते हैं पांच को बनाते हैं, एक गैराज अपने पास है। तो वन टू थ्री फोर और ये हो गया फाइव। ठीक है, इतने में मेरे हिसाब से काफ़ी सारी गाड़ियाँ आ जाएगी। इसके अलावा बनाऊंगा तो कहीं ज़्यादा बड़ा ना हो जाए। ओके तो ये काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। अब फटाफट से काम करते हैं। मुझे लगाना था रैंप, रैंप मैं अटैच करके देख लेता हूँ अभी लग रहा है या फिर नहीं। ये तो काफ़ी सही लग रहा है। अब फटाफट से इन सभी के आगे मैं एक रैंप लगाने का ट्राई करता हूँ। ये सिलेक्ट करा वुडन फाउंडेशन रैंप, इसे मुझे रोटेट करना है और ये ईजिली यहाँ पे लग जाएगा। हम्म तो एक यहाँ पे लगाते हैं, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। ये भी एकदम कंप्लीट है, काफी ज्यादा बढ़िया बनने वाला है, मैं सही बता रहा हूँ। अभी से ही बहुत ज्यादा सही लुक आ रही है इसकी। हाँ तो ये हो गया। अब मैं सोच रहा हूँ कि ना इनके साइड साइड में वॉल लगाऊं। नहीं एक चीज, एक सेकेंड रुको, इसके ऊपर स्कूटी नहीं खड़ी करनी है भाई, गाड़ी छोटी नहीं होती है, गाड़ी थोड़ी बड़ी होती है, मतलब थोड़ा पीछे भी स्पेस होना चाहिए ना, तो फाउंडेशन पीछे भी लगेगी और गाड़ी बैक साइड से ही चढ़ेगी तो ज़्यादा बढ़िया है, पीछे से आएगी आगे से उतर जाएगी। सिंपल, let's go. तो इसीलिए मैंने इसे थोड़ा बहुत बड़ा कर दिया है, क्यों ना इसको थोड़ा सा और बड़ा कर दें, है ना, ज़्यादा सही रहेगा। तो मैं इसे और बड़ा करने वाला हूँ, बट एक प्रॉब्लम हो गई इसकी, ऐसी की तैसी पेड़ कटा ही नहीं था कि हमें ध्यान में ही आया था, छोटा सा पेड़ है। यहाँ पे एक आध पेड़ हो रहा है, ये भी काट देते हैं, चॉप भी करना पड़ेगा, उठा के फेंकना भी पड़ेगा। ओके तो अभी आगे काम कंटिन्यू करते हैं। फाउंडेशन सिलेक्ट करी यहाँ पे और यहाँ पे लगा दी। अब मुझे लगाने हैं इस पे दो रैंप। वेट, यहाँ पर दो नहीं, सॉरी सारे रैंप लगेंगे ना, एक दो तीन चार और ये लग गया पाँच। ओके तो समझ लो बेस पूरा रेडी हो चुका है। अब बस साइड का काम है, वॉल बनानी है। इसके ऊपर भी मैं एक फ्लोर बनाने वाला हूँ, वहाँ पे भी तीन चार गाड़ी का स्पेस दे देंगे अच्छा खासा। फिलहाल अभी जितनी मैं लकड़ियाँ लेकर आया था ना वो सारी की सारी यहाँ पे लगाते हैं। अपना ये जो मेटल है इसको मैं संभाल के साइड में, ये बहुत ज़्यादा महंगी चीज़ है भाई इस गेम में, सही बता रहा हूँ, मतलब इससे महंगा इस गेम में अभी तक कुछ नहीं है अगर इस टाइप के मटीरियल्स में देखा जाए। फिलहाल अभी यहाँ पर मैं वुड लगाता हूँ एक कंप्लीट, ये सब में लगाते हैं, जल्दी से काम खत्म करते हैं। वैसे यार अभी मैं सोच रहा था ना काफ़ी ज़्यादा सिंपल सी लुक आ रही है इसमें, इसको थोड़ा बहुत अच्छा करने के लिए ना <laughs> ये मैं फालतू दिमाग लगाने वाला हूँ, बट हाँ ये अच्छा लगेगा। इसको मैं यहाँ पर मैं हटा देता हूँ और इसके ऊपर मुझे अगर एक और वुड फाउंडेशन रखना हो तो क्या मैं प्लेस कर सकता हूँ? थोड़ी सी ना हाइट पे बनाते हैं इसे, रुक जाओ। आ, नहीं पॉसिबल है। वैसे गाइस मैं इतनी देर से क्या नूबड़ापंती कर रहा हूँ मैंने अभी नोटिस करा। मैं लिटरली एक एक प्लैंक, मतलब एक प्लैंक स्टैक उठा रहा हूँ और उसके बाद उसे ले जाके वहां पे लगा रहा हूँ। ये पूरी गाड़ी वहीं ले जाके खड़ी कर देता हूँ ना, अब दो दो सेकंड में काम होगा। <laughs> मतलब ऐसे उठाओ लगाओ फिर उसके बाद दोबारा से उठा के लगाते जाना है अब बस। क्या यार इतना इजी काम को भी मैं इतने लॉन्ग वे में कर रहा हूँ। ओके तो टॉप वाली साइड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब बचे हैं साइड के सारे के सारे रैंप जो कि एक एक बार में हो जाएंगे क्योंकि इसके अंदर छह प्लैंक्स लगते हैं। ये भी हो गया, ये भी हो गया। ओके तो ये भी हो चुका है और ये भी हो गया, ठीक है। और दो प्लैंक्स अपने बच भी गए हैं, तो अपना ग्राउंड फ्लोर सेट हो गया। और ये सूरज कहाँ पे, अच्छा एकदम ऊपर ही है। वही मैं कहूँ इतना अजीब सी रोशनी कहाँ से आ रही है, एकदम चमकती हुई। हम्म तो अभी मैं क्या सोच रहा हूँ ना गाइस कि जो बीच वाला एरिया है, मीन्स ये जो बीच के तीन है, एक दो और तीन, इन तीनों को थोड़ी अच्छी कार्स के लिए रखते हैं। एसयूवी अपनी सेडान हो गई, बाकी जो साइड वाले एरिया हैं इन दोनों को मैं ट्रक्स वगैरह के लिए छोड़ देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर मुझे वॉल लगानी होगी, मतलब एक टाइप से मैं इसमें पार्टीशन करने वाला हूँ। तो बिल्ड में चलते हैं, पूरी एक बड़ी वॉल नहीं बनाएंगे, छोटी सी एक वॉल बनाते हैं ताकि आर पार का दिखे। ये है वुडन शॉर्ट वॉल, इसको लगा देता हूँ, मेरे सबसे बढ़िया रहेगा। एक आ, दो, ओ वेट, एक चीज़ मैंने नोटिस नहीं करी, एक सेकेंड एक सेकेंड, इसकी फ्रंट और बैक साइड दिखने में डिफरेंट है, ये देखो तभी इसमें आ रहा है। ये इसकी फ्रंट है या ये बैक है? आ, ओ तो ये इंटीरियर वाली साइड पे लगनी है। अभी मैं ठीक लगा रहा हूँ, पहले ना बड़ा अजीब हो जाता, अभी जब हो जाता है कंप्लीट तब आपको समझ आएगा। मतलब ये चीज़ मैंने जब वो वाला मेंशन बनाया था ना तब नोटिस करी थी क्यों होता है। इसको एक दो तीन, तो ये हो चुका है। इसको भी मैं फटाफट से प्लैंक लगा के देखता हूँ दिख कैसे रहे हैं। ये मैंने लगाया प्लैंक, हाँ तो गाइस ये देखो ये जो लाइन आ रही है ना ये आउटडोर साइड पे लगती है, और ये जो आप वॉल देख पा रहे हो ना एकदम प्लेन, ये इंडोर साइड पे लगती है। तो जो वाला घर है ना अपना वो थोड़ा सा गलत बना हुआ है, उसमें कहीं कहीं पर ये देखो ये वाला उल्टा है, तो ये कितना अजीब लग रहा है इस साइड से, मुझे इसे भी तोड़ना होगा इसको। अभी मैं दोबारा से लगा के देखता हूँ ये वाली साइड आउटडोर, हाँ अब परफेक्ट है ना एकदम। फटाफट से वाली साइड भी कंप्लीट करते हैं। ओके तो अभी से ही अपना गैराज काफ़ी ज़्यादा बड़ा लगने लग गया है। अभी तो इसके ऊपर वाला फ्लोर भी बनना है, फिर तो ये बहुत ज़्यादा लग्जरी लगने वाला है। बट हाँ एक चीज़ है कि जब ये पेंट हो जाएगा उसके बाद कितना तगड़ा लगेगा वो तो पेंट होने के बाद ही मालूम पड़ने वाला है। फिलहाल अभी आगे काम करते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना भी मुझे यहाँ पर वॉल्स लगा देनी चाहिए। तो ये है वुड वॉल और इसकी एक्सटीरियर साइड, ये इंटीरियर साइड है ना, हाँ ऐसे ही लगने वाली है। एक दो तीन, तीन वॉल मैंने यहाँ पे लगा दी। एक बार ही चेक कर लेता हूँ ये सही से लगी है या फिर नहीं। तो ये वुड उठाई यहाँ, ये जो दो लाइन्स आ रही है ना ये बस आउटडोर साइड पे होना चाहिए, इसका मतलब मैंने वॉल सही लगाई है। लेट्स गो, ये एरिया कवर हो चुका है। अभी सेम टू सेम मुझे उधर भी बनानी है। वैसे यार वेट एक सेकेंड, मैं सोच रहा था कि क्यों ना एक जगह विंडो भी बनाई जाए ना, थोड़ी बहुत लाइट एंटर करेगी, तो उसके लिए मुझे विंडो वाला फ्रेम ढूंढना है एंड इसको मेरे को यहाँ लगा देना है। अब उस साइड पे विंडो करिए तो मुझे ये वाला भी तोड़ के इधर भी विंडो लगानी पड़ेगी। तो सेंटर वाले को हम लोग तोड़ देते हैं और यहाँ पर एक नई विंडो प्लेस करते हैं, कुछ इस टाइप से हो गई। अब इसको उठा के ये लगा दें। ओह भाई विंडो वाला डिसीजन काफी ज्यादा सही था। वन टू और थ्री, लेट्स गो। ये भी हो चुका है कंप्लीट। यार ये जो मैंने बनाया ना अभी मेरे को इसमें सच्ची में कमी लग रही है। बस दो सेकंड रुको, जो जो मुझको खराब लग रहा है मैं सब कुछ ठीक करके आता हूँ। ओके गाइस, तो अभी आप लोग को मालूम पड़ने वाला है कि आखिर क्या क्या मैंने इस घर में चेंजेस करे हैं। मतलब बहुत ज्यादा लोग चेंज कर दिए पहले से। ये वैसे पूरा कंप्लीट होने के बाद आपको सही से समझ आएगा। बाकी हाँ, ये जो छोटी वाली वॉल थी ना पहले वो अंदर वाली साइड पे थी, तो मैंने उसे बैक साइड पे मतलब आउटडोर साइड पे कर दिया और बड़ी वाली वॉल को अंदर कर दिया। बिकॉज ऊपर वाला फ्लोर बनेगा तो काफ़ी ज़्यादा अजीब सी नहीं लगेगी, तो इसीलिए मैंने करा है। अब बाकी ऊपर वाले फ्लोर का काम फटाफट से स्टार्ट करते हैं। और अभी शाम के छः बजने वाले हैं, थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा, पर पहले ना मेरे को वाला ट्री, ये देखो भाई कैसे सूरज एकदम ढकता जा रहा है पहाड़ों के पीछे, और देखो भाई कैसे एकदम सनलाइट जाते जा रही है। या यार अब अंधेरा हो जाएगा, मुझे सोना पड़ेगा। हम्म चलो अभी तो फिलहाल थोड़ी बहुत लाइट है, जब तक मैं एक काम करता हूँ कि जो वुड का फ्लोर है ना इसे मैं ऊपर लगाना स्टार्ट कर देता हूँ। वन, इसको लगाने में कुछ ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, जहाँ जहाँ पर लगाना है बस प्लेस करते जाना है। ओके तो ये प्लेस हो चुका है। अब फटाफट से इसे कवर कर देते हैं। मैं सोच रहा हूँ कि हाइट ना थोड़ी ज़्यादा करनी चाहिए, क्योंकि जब यहाँ पे ट्रक आएगा तो ट्रक ऊपर भिड़ जाएगा भाई। नहीं वेट, एक अभी तो मैंने बोला कि ट्रक के लिए मैंने एरिया बनाया, बिल्कुल परफेक्ट बनाया। अब ट्रक भिड़े अंदर लाना ही नहीं यहाँ पर। भाई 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 ये तो तुक्के तुक्के में बढ़िया चीज बन गई। लेट्स गो, अभी फटाफट से इसके अंदर वुड लगाते जाते हैं। ओके तो रूफ भी मैंने पूरी की पूरी कवर कर दिया है और भाई साहब क्या क्या ही मजा आ रहा है अभी इसे देखने में। एक छोटी सी चीज़ और है जो कि मुझे बना देनी चाहिए, वरना अपने गैराज में ना गाड़ियां जो है एक दूसरे से भिड़ते रहेगी। हाँ तो मैं इसको बनाने की बात कर रहा था, थोड़ा सा एक पार्टीशन हो जाएगा, मतलब नहीं भी होगा पर हो भी जाएगा, ऐसे देखने में लगेगा नहीं। इससे क्या है अलग अलग गाड़ी अपनी तमीज में पार्क रहेगी। ये वाली गाड़ी यहाँ से अपना आके निकलेगी, ये वाली बीच से और ये वाली इस साइड से। फुल लग्जरी लुक आ रही है अब इसके अंदर। वैसे लग्जरी लग्जरी करते करते सारी की सारी लकड़ियां खत्म हो गई है, जो कि अभी मुझे फटाफट से लेकर आनी होगी। फिलहाल मैं सोच रहा हूँ कि जो रूफ है उसको ना ऐसे ट्रायंगल वाला जो बनता है कुछ वैसा सा बनाएंगे, पर सीढ़ियाँ कहाँ से दूंगा ऊपर जाने के लिए वो तो मैंने अभी सोचा नहीं। आ, ये फ्लोर है ना, ओह ये भी यहाँ पर लग सकता है, पर नहीं, मुझे लगाना ही नहीं। यार अभी ना अंधेरा होने वाला है, कुछ भी सही से नजर नहीं आ रहा, बाकी का काम ना कल ही करेंगे। बट हाँ, इस गेम का ये रूल है कि आठ बजे से पहले मैं सो नहीं सकता, और जब तक सोऊंगा नहीं अंधेरा नहीं होगा। तो थोड़ी देर की बात हो रहा है, आठ बजने देते हैं जब तक मैं लकड़ियां काट के वुडन प्लैंक्स बना लेता हूँ। ओके, लकड़ियां काटते काटते पूरा का पूरा फ्यूल ही खत्म हो चुका है, बट टाइम देखो ऊपर करेक्ट आठ बज गए, चल के अब सो जाते हैं। एक बारी फिर से गुड मॉर्निंग। वैसे एक चीज़ अच्छी लगी, जैसे ही मैं सो के उठूंगा मेरे टेंट के सामने ही मुझे अपना LUXURY GARAGE दिखने को मिलने वाला है। बस इसके अंदर गाड़ी आगे खड़ी हो जाए, इसमें पेंट हो जाए, पहले तो ये पूरा कंप्लीट हो जाए जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे हाँ, लास्ट नाइट हमने सोचा था कि इसके ऊपर मैं जो ट्रायंगल वाला फ्लोर होता है ना वो लगाऊंगा, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा सही लगेगा। इसको फटाफट से भी, ओ मैं कुछ इस तरीके से भी लगा के इसकी एक मस्त शेप दे सकता हूँ। इसके बाद भी ये लग जाएगा, पर इसके बाद ये शायद से गंदा ना लगे। हम्म, नहीं, मैं चाहूँ तो इसे कंटिन्यू कर सकता हूँ, बुरा नहीं लगेगा, अच्छा ही लग रहा है वैसे। तो पहले एक यहाँ पे लगेगा, अब एक इसके बीच में नहीं लग पाएगा। अ, अ, करते हैं, ये वाला मेरे को हटाना होगा। वेट रुक जाओ, ये थोड़ा अजीब लग रहा है। शायद इस टाइप से वहीं पर हो पाता है जिसके नीचे मीन्स बेस पे एक फाउंडेशन होना चाहिए। मतलब यहाँ पर जो रैंप है ना, इधर मैं इस टाइप से नहीं लगा पा रहा हूँ, सिर्फ साइड साइड में कर पा रहा हूँ। वैसे ठीक है यार, बुरे नहीं लग रहे, अब बस ऊपर जाके मुझे काम करना है। फिलहाल इसके अंदर भी लकड़ियाँ ले जाके लगा देते हैं। मेरे हिसाब से जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। इसके अंदर दो दो लकड़ियाँ तो लगनी है, one two three four five. ओ, इसके अंदर रह गई लास्ट। अबे बारिश क्यों हो रही है, मेरा लकड़ियाँ वगैरह गल जाएगा। हम्म, ठीक है, तो ये एक लास्ट साइड रह गई थी, ये भी मैंने पूरी की पूरी कंप्लीट कर दी है। अब बस मुझे इसकी ना ट्रायंगल वाली जो रूफ होती है ना वो बनानी है, और समझ लो अपना सारा काम खत्म हो जाएगा। फिर बस मुझे यहाँ पे आके पेंट करना है। पांच गाड़ी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छी पार्किंग है। मैं इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाया, ये इजी टू यूज़ है। मतलब मैं अपनी गाड़ी लाऊंगा और तुरंत ईजीली निकाल दूंगा। और थोड़ा वैसा सा बनाता ना, ऐसी मस्त एंट्री हो तो फिर वो यूज़ में ही नहीं रहती, मतलब बस देखने में अच्छी लगती है और मैं उसका कोई इस्तेमाल नहीं कर पाता। फिलहाल अभी मुझे ऊपर जाना है, और ऊपर कैसे जाऊँ मैं? <laughs> वेट, बस मेरे को ऊपर जाके थोड़ा सा कुछ बनाना है उसकी रूफ पे, बट ऊपर जाने का कोई रास्ता ही नहीं है। हाँ आइडिया, मेरे को पहले गाड़ी लानी पड़ेगी उसके लिए। गाड़ी को करा मैंने पीछे, अ, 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 इसको रुक जाओ, इसको, इसको हटाना पड़ेगा। हाँ अभी ठीक है। ओके, तो अपनी गाड़ी को मैं यहाँ पे लेकर आ चुका हूँ। मुझे थोड़ा सा पीछे जाना होगा, हल्का सा और खींच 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 खींच, लेट्स गो। बस इतना शायद से बहुत है, इतने में तो चढ़ जाना चाहिए इसे। <laughs> ट्राई करते हैं। हाँ यार स्पाइडरमैन अलग खेलनी पड़ रही है ranch simulator में ही। ओके छोड़ा छोड़ा छोड़ा, लेट्स गो। फाइनली मैं ऊपर आ चुका हूँ और अपने रेस्टोरेंट नहीं <laughs> गैराज की छत काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। मैं रेस्टोरेंट बोलने वाला था अभी लिटरली। लेट्स गो। तो मुझे विंडो, विंडो कोई यूज़ नहीं है ना, विंडो लगाएं क्या? ऊपर पार्किंग करनी चाहिए या फिर नहीं, मेरे को समझ नहीं आ रहा। नहीं यार छोड़ो, ऊपर ना एक आध गाड़ी ला के खड़ी कर देंगे शोपीस के लिए। हम्म, तो यही है वुडन रूफ, लेट्स गो। यही ढूंढ रहा था मैं। फटाफट से अभी इसको अपने घर की छत की बाउंड्री पे लगा देते हैं और एक कंप्लीट होने के बाद काफी ज्यादा सही लगने वाला है। लेट्स गो। चारों तरफ मुझे इसे लगाना होगा। एक साइड हो गई है, दूसरी वाली साइड। वेट, मैं मैं इसको क्या ट्राई मैं कॉर्नर पे से नहीं लगा पा रहा हूँ। चलो कोई नहीं, वहाँ के लिए शायद से कोई दूसरी वाली वुडन रूफ आती होगी अलग शेप की। फिलहाल ये सब कुछ हो चुका है, बट हाँ कॉर्नर्स मुझे ढूंढने होंगे, बैक साइड रहेगी वो भी लगाते हैं। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल मैंने अपनी रूफ की चारों साइड कवर कर दिया, बट अभी एक प्रॉब्लम होगी कि ये जो कॉर्नर वाला पार्ट है यहाँ पे लगाने के लिए इस शेप का हमें कोई भी पीस नहीं मिल रहा है इस बुक में। मेरे पास यहाँ पर कुछ ट्रायंगल्स वॉल है, बट वो भी <laughs> यहाँ पर अलग ही तरीके से लग रही है, शायद ये यहाँ के लिए नहीं बनी है। बट यार ऐसे ओपन भी तो अजीब लगेगा ना। चलो कोई नहीं, देखते हैं इसमें क्या करना चाहिए। फिलहाल अभी जल्दी से इसमें वुडन प्लैंक्स लगा के इसको पूरा कंप्लीट करते हैं एटलीस्ट। गाइस अभी ना थोड़े से वुडन प्लैंक्स कम पड़ गए हैं, मुझे फटाफट से फ्यूल ढूंढना होगा। अबे यार इस वाले गैस कैन में भी फ्यूल एक बूंद बचा है। वेट, अपना जो वुडन कटर वाली मशीन है ना, मैं सोच रहा था इससे प्लैंक्स बना लूं, बट उसके अंदर फ्यूल खत्म हो रखा है। और ये जो दूसरा कैन लाया हूँ इसके अंदर भी एक बूंद था और जो कि मैंने इसमें डाल दिया। लेट्स गो, इस मशीन को फटाफट से स्टार्ट करते हैं और प्लैंक्स बनाते हैं। वैसे गाइस मुझे लग रहा था कि इतने से फ्यूल से मैं सिर्फ और सिर्फ एक से दो वुडन लॉक्स कट कर पाऊंगा, बट यहाँ पर तो मैंने कम से कम तीन से चार वुडन लॉक्स कट करके प्लैंक्स बना लिए हैं। फिलहाल अभी जल्दी से इनको उठा कर लेकर चलते हैं घर में लगाने। और थोड़े से वुडन प्लैंक्स मैं कट करके ले आया हूँ, इसको इस वाली साइड पे लगा के अपना गैराज पूरा कंप्लीट कर दिया है मैंने। और ये सच्ची में काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है। बस अगर आप साइड्स को इग्नोर कर दो, मींस रूफ के जो कॉर्नर्स हैं उनको इग्नोर कर दो तो, क्योंकि वो वो नहीं <laughs> ये अच्छे लग रहे हैं भाई मुझे। पहले साइड कहीं कहीं से इनकम्प्लीट भी लग रहा है, बट अगर ऐसे फ्रंट से देखो ना तो लग रहा है भाई कुछ नया डिजाइन लेकर आया हूं जैसे मैं। वैसे अभी ना मेरे पास एक मस्त आइडिया है, बट उसके लिए छत पे जाना होगा और मैं <laughs> गाड़ी पे चढ़ के छत पे आ चुका हूँ। लेट्स गो, अंदर चलते हैं। हाँ तो मैं कह रहा था कि क्यों ना हम लोग यहाँ पर ये वॉल, शॉर्ट वॉल लगा के इस एरिया को थोड़ा सा ढक दें, एटलीस्ट कहीं से भी ये इनकम्प्लीट नहीं लगेगा। ओके गाइज लेट्स गो। तो फाइनली मैंने अपनी गैराज की रूफ कंप्लीट कर दिया, चारों तरफ ये शॉर्ट वॉल लगा के, और अभी ये काफी ज्यादा सही लग रहा है। uh, लेकिन अभी इस ब्लू प्रिंट पे मुझे प्लैंक्स लाके लगाने, अदरवाइज ये इनकम्प्लीट होगा, और प्लैंक्स मेरे पास नहीं है, मुझे लेने जाना होगा। गाइस वेट, अभी अभी मुझे याद आया कि मुझे मार्केट जाने की जरूरत नहीं है। मैंने कुछ टाइम पहले यहाँ पर दो गैस कैन ला के रखे थे जिसके अंदर फ्यूल भर के पड़ा हुआ है। मैं बहुत सारी वुड कट करके प्लैंक्स बना सकता हूँ। ओके, एक मशीन में फ्यूल डाल के मैंने उसे स्टार्ट कर दिया था और मैं यहाँ पर एक दूसरी मशीन भी लेकर आ चुका हूँ और फटाफट से वुड काट के प्लैंक्स बनाते हैं। ओके गाइस लेट्स गो। तो फाइनली सारे के सारे वुडन प्लैंक्स लगा के मैंने अपनी लग्जरी गैराज को पूरा कंप्लीट कर दिया है। और यार सच्ची में अभी ये बहुत ज्यादा बढ़िया लग रहा है। बट एक बार आप लोग ये सोचो कि जब मैं इसमें एक मस्त पेंट कर दूंगा तब ये कैसा लगने वाला है। फिलहाल ये जो गैराज है ना काफी ज्यादा इजी टू यूज है, इसमें गाड़ी ले जाने में भी कोई दिक्कत नहीं है और बाहर निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं। बट अभी मुझको ये डिसाइड करना होगा कि आखिरकार मुझे इस पर कौन सा पेंट करना चाहिए। व्हाइट या ग्रे कलर का पेंट ही मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा।
अदरवाइज इसमें रेड ग्रीन ब्लू ये सब बहुत ज़्यादा ही रंग बिरंगा हो जाएगा यार। ऑल राइट गाइस, तो अभी फिलहाल मैं अपनी गाड़ी लेकर पहुंच चुका हूं सीधा हार्डवेयर स्टोर पे और अभी फटाफट से चल के मुझे पेंट खरीद लेना चाहिए यहाँ से। वैसे ये वाली जो मशीन है ना, इसमें मैं कोई भी कलर का पेंट यहाँ से परचेज कर सकता हूँ। ये देखो, जैसे कि इसमें को बस कलर एडजस्ट करने होंगे और ग्रे कलर बनाने के लिए मेरे को सैचुरेशन थोड़ी सी बढ़ानी है बट ब्राइटनेस नहीं, ब्राइटनेस कम रखते हैं और यहाँ से ग्रे कलर को सेट करके परचेज करना है। यार अभी ना सही में ग्रे में भी बहुत सारी शेड्स आ रही है, मैं खुद कंफ्यूज हो रहा हूँ कि जो कलर मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ वो ग्रे है भी या नहीं। ओके, तो ग्रे कलर तो मैंने परचेज कर लिया है बट अभी मुझे यहाँ पर एक व्हाइट कलर चाहिए और व्हाइट कलर के लिए शायद से ब्राइटनेस फुल और सैचुरेशन जीरो, यस इसको भी परचेज करते हैं। ओह guys finally white and grey colour के बहुत सारे पेंट बकेट्स मैंने परचेज कर लिए हैं। फटाफट से अपनी गाड़ी अंदर लेकर आते हैं और इसमें पेंट भरते हैं। ओके गाइस, तो अभी फटाफट से मैंने काफ़ी सारी बकेट्स उठा के अपनी गाड़ी पे लोड करा दिया है। आ, थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा हो गई है, इसको यहीं पर पड़े रहने देते, बाद में अपने काम आएगी, लेकिन जो जो आ सकती है वो रख लेते हैं। फिलहाल एक रेड कलर की बकेट इधर थी, इसको भी लेते हैं और जल्दी से अभी निकलते हैं सीधा अपने रेंच के लिए फुल स्पीड में। मैं ना गाइस कुछ भी करके आज रात होने से पहले पेंट कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा अपने गैराज के ऊपर, क्योंकि कल मॉर्निंग में उठते मुझे गाड़ियां भी लेकर आनी है। ओके, तो ये मैं फिलहाल अपनी गाड़ी लेकर पहुंच चुका हूं गैराज पे। आ, भाई साहब इतनी सारी मुर्गियां बेचारी बाहर मरी पड़ी, अजीब लग रही है। फिलहाल इनको खाना डाल देता हूँ सब लोग को, तो मुझे ये भरना, ये भी फिल हो गया, पानी भी दे देते हैं। ये काम ज़्यादा आसान है यार, पहले वरना इतना सब कुछ लेकर आना पड़ता था, फिर सर्व करो। ओके, तो अभी गाड़ी मैंने यहाँ पर लाकर खड़ी कर दी है। अभी जल्दी से मेरे को जाना होगा, सबसे पहले बिल्ड मोड में को जाना है, पेंट ही तो करना है, पेंट तो मैं नॉर्मली भी कर सकता हूँ। आ, सबसे पहले फ्लोर पे मैंने सोचा व्हाइट पेंट करूँगा, तो फटाफट यहाँ पे व्हाइट पेंट सिलेक्ट करते जाते हैं जहाँ जहाँ पर मुझे करना है। और ये काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है यार, ये देखो फ्लोर गैराज में वैसे डार्क फ्लोर होते हैं बट मैं व्हाइट कर रहा हूँ। इधर भी हो गया, इधर भी हो गया, और बीच में डोर लगा दिए थे मैंने इधर उधर जाने के लिए, और पूरा पेंट हो गया भाई, फ्लोर पूरा कंप्लीट। कितना ज़्यादा सही लग रहा है। अब जो ग्रे कलर का मैं पेंट ला, यार थोड़ा ना ये डार्क सा हो गया है ना, ये देखो कहीं कहीं मतलब डार्क लग रहा है यार ये काफ़ी ज़्यादा, बट कोई नहीं, बीच में जो पार्टीशन थे इस पर भी कर दिया यही। ओके, तो अभी फिलहाल काम करते करते काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो चुका है। और ये जो रेड वाला पेंट था ना, मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना इसे इस पार्टीशन पे कर, ओ वाओ भाई ये कितना ज़्यादा सही लग रहा है यार, तो, मतलब मैंने सोचा नहीं था बिल्कुल ऐसा मस्त लगेगा ये। गुड मॉर्निंग गाइस, अगली सुबह हो चुकी है। लास्ट नाइट मैं थोड़ा बहुत पेंट करके सो गया था। एक बार आपको लुक दिखा देता हूँ कैसा दिख रहा है अपना गैराज। वैसे यार जहाँ जहाँ पे मैंने ग्रे पेंट करा है ना, वो एरिया सच्ची में थोड़ा ज़्यादा ही डार्क हो रहा है, बट अच्छा भी लग रहा है। एक काम करता हूँ, मेरे पास ये जो वाइट वाला पेंट है ना, नहीं पहले ग्रे वाला पेंट, इसको ले जाकर हम लोग बैक साइड पे करते हैं, क्योंकि यहाँ तो मैं करना ही भूल गया था।
बैक साइड वाले रैंप पे भी रेड वाला पेंट नहीं हो रखा है। सब कुछ हो गया है नीचे वाले फ्लोर पे तो, बट ये जो अपनी रूफ है ये रह गई थी, तो फटाफट से इसको भी कंप्लीट करते हैं। फाइनली गाइस मैंने अपने गैराज को ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा पेंट कर दिया है और यहाँ पर जो भी फालतू पेंट बकेट्स पड़ी हुई थी इसको गाड़ी में लाके रख लिया है और अपना गैराज काफी ज्यादा सही लग रहा है। फिलहाल इस गाड़ी को ना दूसरी साइड पे ले जाकर खड़ी करते हैं क्योंकि इस गैराज के आगे काफी गंदी लग रही है। तो अभी सब कुछ हो चुका है और फटाफट से मैं अपनी गाड़ी लेकर आ चुका हूँ सीधा डीलरशिप पे और अभी मैं सारी की सारी गाड़ियां इसकी डीलरशिप से खरीदने वाला हूं। मेरा बस चले तो मैं इसकी पूरी डीलरशिप खरीद लूं। वैसे डीलरशिप की सारी गाड़ी खरीद रहे हैं तो उसका मतलब डीलरशिप ही हम लोग खरीद रहे हैं। तो ये एसयूवी है जो कि वन थाउजेंड डॉलर्स की थी, मैंने परचेस कर ली है। अब है इसके पास ये सिक्स हंड्रेड डॉलर्स की सेडान, ये भी खरीदते हैं। ट्रक है इसके पास टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स का, ये भी खरीदते हैं। ये है पिकअप, पिकअप है एट हंड्रेड डॉलर्स की, ले आओ ले आओ ले आओ। एटीवी, इसको कैसे छोड़ सकते हैं, भले ही किसी काम ना आए बट ये गाड़ी चलने में बहुत ज्यादा बढ़िया होगी। Let's go. तो अभी फिलहाल मैंने यहाँ से सारी की सारी गाड़ियां परचेस कर ली है और वो सारी कार्स व्हीकल्स जितनी भी अपने गैराज में, मीन्स अपने गैराज में नहीं, इस पार्किंग में आकर खड़ी हो चुकी है। बाकी यार वेट, ये वाली सेडान व्हीकल तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। वो उस टाइम गंदी दिख रही थी बट अभी भले ही थोड़ी ओल्ड थी मैं बट अच्छी। क्या साउंड है भाई गाड़ी का, लेट्स गो। अभी इसको लेकर चलते हैं। एक छोटी सी राइड तो मैं इसमें मार के आने वाला हूँ, स्पीड वगैरह टेस्ट हो जाएगी। बाकी गाड़ी सच्ची में चलने में बहुत ज़्यादा बढ़िया सेडान फील दे। अबे यार ये बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है, रुको रुको इसको वापस घर पे लेके चलो, मुझे बस ये शो ऑफ के लिए लगानी थी वहाँ पर। <laughs> अभी इसका एक्सीडेंट एक्सीडेंट हो जाएगा भैया लेने के। वैसे इसमें गाड़ी टूटती नहीं। हाँ ठीक है, इसको घर पे लेके चलते हैं। ओके ओके ओके, तो ये मैं अपनी गाड़ी को लेकर आ चुका हूँ अपने LUXURY GARAGE में। अबे यार एक सेकेंड, ये वाले पेड़ काटना मैं भूल गया और ये अभी मैं काट दूंगा भाई, रास्ते में दिक्कत दे रहे हैं अपनी गाड़ी को अंदर आने में। फिलहाल यार मैंने इतना कूड़ा कचरा साफ करा था, ये लकड़ी पड़ी रह गई और उधर एक पेंट का बॉक्स पड़ा रह गया, बट कोई नहीं, उसे भी हटा देंगे। फिलहाल अपनी गाड़ी को मैंने ला के अपने गैराज में पार्क कर दिया है। ये काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। पीछे वाले गेट कवर ना हो, अब उतरते हैं और अब पीछे से पहले लकड़ी हटाओ, अभी और गाड़ी भी लाएंगे उसमें भी दिक्कत देगी। इसकी ऐसे की तैसे निकल यहाँ से। हाँ अब आगे से चल के देखते हैं कि आखिरकार ये पेंट का डब्बा भी हटा दूं पहले। <laughs> यार इतना तो गंद मचा हुआ है यहाँ पर, इसको भी रखो। तो मैं अभी ये दूसरी व्हीकल लेने आ चुका हूँ और ये है अपनी एटीवी। इसका कलर बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा है, इसको सीधा अभी मैं यहाँ पर वर्कशॉप में लेके चलता हूँ। इसमें कलर मेरे को दूसरा करना है, येलो मेरे हिसाब से बढ़िया रहेगा। ओके मैंने कहा था ना येलो कलर इस पर बहुत सही लगने वाला है। एक बार अब देखो गाड़ी बिल्कुल एकदम मस्त चमक रही है, ऐसे लग रहा है ये कोई कलर नहीं, ये एक लाइट, एक ग्लो निकल रहा है अपनी <laughs> इस एटीवी व्हीकल से। लेट्स गो, फटाफट से इसे भी लेकर चलते हैं और अपनी गैराज में लगाते हैं। वैसे वैसे यार इसकी स्पीड सच्ची में बहुत ज़्यादा है, 70 किलोमीटर पर आवर्स पहुंच गई थी एक टाइम पे तो। फिलहाल इसको मैं पार्क करने वाला हूँ एकदम साइड में, इसको बीच में नहीं पार्क करेंगे क्योंकि बीच में पार्क करने के लिए मैंने एक मस्त गाड़ी सोच रखी है।
तो अब बारी है इस एसयूवी को अपने साथ अपने गैराज में ले जाने की। फिलहाल मैं इसके अंदर बैठ चुका हूँ और इसका भी साउंड काफ़ी ज़्यादा सही है। फिलहाल अभी इस गाड़ी को पीछे खींचते, अबे ये बहुत ज़्यादा हैवी व्हीकल है यार, एक सेकंड ट्रक के साथ खड़ा <laughs> इसकी लेंथ ऑलमोस्ट इस ट्रक के बराबर है। खैर वो मिनी ट्रक है बट फिर भी उसके कंपैरिजन में देखा जाए तो ये गाड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी है। फटाफट से इसे लेकर चलते हैं। ओ वाओ, वो जो सेडान थी आपने देखा था कैसे चल रही थी, बट ये कार बहुत ज़्यादा स्टेप, इससे एक्सीडेंट होने के चांस इसकी भैंस की टांग, मतलब आ, मैं यही कह रहा था। खैर जितनी स्पीड में हम लोग आए यार एक्सीडेंट हो सकता है, बट ये गाड़ी अच्छी स्पीड में भी बहुत अच्छे से ऑफ रोडिंग, वैसे ऑफ रोड व्हीकल ही होगा। लेट्स गो, इसको भी मैं लेकर आ चुका हूँ, फटाफट से चल के इसे भी पार्क करते हैं, पीछे से घुमा के लाऊंगा और इस गाड़ी को मैं एकदम सेंटर में लगाने वाला हूँ। वैसे आप लोग ना मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना कि आपको सबसे बेस्ट व्हीकल यहाँ पर कौन सा लगा। ऑल राइट गाइस, तो अभी फिलहाल मैंने इस गाड़ी को यहाँ पे अरे इसकी ऐसी की तैसी मैं अटक गया, <laughs> थोड़ी सी इसे आगे करनी पड़ेगी। अ-, अरे यार मैं निकल नहीं पा रहा हूँ, इसको हल्का सा आगे करना होगा, इतना नहीं, बस बस बहुत है बहुत है, उतरो। तो अभी मैं आ चुका हूँ इस पिकअप व्हीकल को लेने के लिए। ये गाड़ी ना मतलब यूजफुल बहुत ज़्यादा है, भले ही देखने में अच्छी नहीं है और चलने का तो इसका पता नहीं कैसे चलेगी। ओ नहीं, ये चलने में भी अच्छी, अरे तेरी इसकी ऐसी की तैसी, कंट्रोलिंग इसकी बेकार है बट स्पीड इसकी अच्छी है, मतलब इसका पिकअप बहुत ज़्या-, वैसे इस गाड़ी का तो नाम ही पिकअप व्हीकल है ना, तो पिकअप तो इसका अच्छा होगा ही। Let's go, forty eight, forty nine, fifty kilometre per hour पे चल रही है। और वैसे इस गाड़ी का नाम पिकअप नहीं है, पिकअप कैटेगरी है इसकी। तो अभी मैं इसे लेकर आ चुका हूँ, फटाफट से पीछे से घुमा के लाके पार्क करते हैं। तो अभी मैं आ चुका हूँ इस छोटी वाली गाड़ी को लेने के लिए, बट मैं इसके अंदर बैठ नहीं पा रहा हूँ, पता नहीं क्यों। अरे ये, ये अपनी गाड़ी नहीं है <laughs> यार को पहले ट्रक ले जाना होगा, वो नॉर्मली यहाँ पर खड़ी रहती है, किसी और की होगी वो शायद। <laughs> ऑल राइट, तो अभी फिलहाल मैं अपने ट्रक को लेकर अपने गैराज पे आ चुका हूँ, बट मुझे एक छोटा सा डाउट है कि क्या ये ट्रक अपने गैराज पे जा पाएगा या फिर मुझे वो तोड़ना होगा। नहीं यार, ये ट्रक उस पर नहीं जा सकता, अभी मेरे को वो तोड़ना ही होगा। शेड यार, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक है, तो अभी फिलहाल मैंने यहाँ की जो रूफ है उसे तोड़ दिया है और अभी जो अपना ट्रक है वो अंदर आ जाएगा। बाकी अब इसे कवर करने के लिए ना मुझे यहाँ पर, ओ अब ये कवर हो जाएगा ना। अच्छा भाई साहब, ये सही सॉल्यूशन दिया है हमें ट्रक ने। मैंने यहाँ पर एक मस्त वॉल लगा दिया, इस पे बस प्लैंक्स लगा के इसे कंप्लीट करेंगे। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल काम करते करते काफी ज्यादा रात हो चुकी है, बट हाँ फाइनली मैंने सब कुछ ठीक कर दिया। अपना ट्रक अपनी गैराज में सही से आके पार्किंग पे लग गया। मैं सोच रहा हूँ कि लगे हाथ ना यहाँ पर ये जो लाइट्स है इसको भी लगा देते हैं, क्योंकि आप लोग नोटिस कर रहे हो कि जैसे जैसे रात होते जा रही है वैसे वैसे यहाँ पे बहुत ज्यादा अंधेरा होते जा रहा है। लेट्स गो गाइस, तो फाइनली मैंने अपनी गैराज में चारों तरफ लाइट्स लगा के इसे पूरा कंप्लीट कर दिया है। बाकी एक चीज अगर आप लोग नोटिस कर रहे होगे तो वो देखो, मतलब मैंने ना चारों तरफ क्या टॉप में डाउन में हर एक जगह रैंप्स के साइड में अच्छे से लाइट्स लगा दी और वो लाइट्स ना ऐसे फोकस कर रही हैं इस गैराज पे रात के टाइम में भी, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। बाकी एक लाइट इधर कम रह गई थी, इसे मैं लगाता हूँ, अभी ये काफ़ी ज़्यादा सही लगेगी। लेट्स गो, इसे भी कर दे भाई। अपना गैराज अभी सही में बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। ये बस मेटल मेरे को उठाना है और इस वाले लैंप में लगा के इसको ऑन कर देना है। <laughs> ओ भाई, मेरे को गाइस आप लोग कमेंट्स में जाके जरूर बताना कि आपको ये गैराज दिन में ज्यादा अच्छा लग रहा है या रात के टाइम पे। तो चलो गाइस आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। इस वीडियो पर एम करते हैं फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड लाइक्स के लिए, तो सभी लोग जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो। और जो भी चैनल पे न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे कमेंट में जाके जरूर बताना कि आपको ये गैराज कैसा लगा। बाकी आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।